राज्यपाल गुरमीत सिंह ने आज ऋषिकेश से पंज प्यारों की अगुवाई में हेमकुंड साहिब यात्रा के लिए जाने वाले पहले जत्थे को रवाना किया। राज्यपाल ने इस दौरान सभी को बधाई देते हुए उनकी सुगम और सुरक्षित यात्रा की कामना की। उन्होंने कहा कि हेमकुंड साहिब जी की यात्रा हम सबके लिए श्रद्धा, भक्ति और विश्वास की यात्रा है। राज्यपाल ने स्थानीय प्रशासन और तीर्थ यात्रा समिति को बधाई दी और यात्रियों की सुविधा और सुरक्षा के लिए किए गए प्रबंध की सराहना की। इस अवसर पर हेमकुंड साहिब मैनेजमेंट ट्रस्ट के अध्यक्ष नरेंद्रजीत सिंह बिंद्रा समेत कई अन्य गणमान्य लोग मौजूद थे। गौरतलब है कि हेमकुंड साहिब के कपाट आगामी 25 मई को खोले जा रहे हैं। आज अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस है। साल 2024 के लिए अंतर्राष्ट्रीय जैविक विविधता दिवस की थीम है be part of the plan. ये थीम जैव विविधता संरक्षण में लोगों की हिस्सेदारी और ज़िम्मेदारी पर ज़ोर देती है। इस अवसर पर देहरादून के झाझरा स्थित विज्ञान धाम में UTTARAKHAND राज्य विज्ञान और प्रौद्योगिकी परिषद यूकॉस्ट और UTTARAKHAND जैव विविधता बोर्ड की ओर से कार्यक्रम आयोजित किया गया। स्कूली बच्चों और लोगों को जैव विविधता संरक्षण और संवर्धन के बारे में जागरूक किया गया। कार्यक्रम में पर्यावरणविद डॉक्टर अनिल प्रकाश जोशी बतौर मुख्य अतिथि शामिल हुए। उन्होंने कहा कि जिस तेज़ी से धरती की जैव विविधता पर संकट गहरा रहा है, हमें उतनी ही तीव्रता से इसके संरक्षण के लिए काम करना होगा।
देखिए, जैव विविधता का ये जो दिवस अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मनाया जाता है, इसका मूल कारण ये है कि दुनिया भर में अब एक बड़ा संकट हमारे बीच में आ चुका है और वो जैव विविधता को लेके है, क्योंकि करीब 121 प्रजातियाँ पौधों की एकदम खत्म हो चुकी है हमारे बीच में से, और इसी तरह करीब 727 एनिमल की भी, बर्ड्स की, ये सब प्रजातियाँ धीरे धीरे खत्म होती जा रही हैं। इसकी एक बड़ी चिंता है क्योंकि इनमें से हर एक का कुछ ना कुछ योगदान प्रकृति और पर्यावरण के प्रति है। तो इस चिंता को देखते हुए सब लोगों को उसके साथ जोड़ने के लिए इस बार की थीम ही थी be part of the plan. मतलब प्लान क्या है कि अपनी बायोडाइवर्सिटी को बचाने के लिए हर आदमी हर स्तर पे क्या-क्या कर सकता है।
UTTARAKHAND जैव विविधता बोर्ड के अध्यक्ष डॉक्टर धनंजय मोहन ने कहा कि UTTARAKHAND में जैव विविधता का खजाना है, इसे सहेजने में स्थानीय समुदाय की अहम भूमिका है।
है वो टाइगर हो, एलिफेंट हो, स्नो लेपर्ड हो, और सबकी बहुत अच्छी पॉपुलेशंस हैं। दुनिया में सबसे बेहतरीन पॉपुलेशंस हैं हमारी इन स्पीशीज़ की। तो ये सब जो संभव हुआ है, चाहे सरकार के प्रयासों से भी हुआ है, लेकिन मैं बहुत बड़ा इसमें योगदान देना चाहूँगा हमारे स्थानीय लोगों का, जो उन्होंने अपने साथ इस जैव विविधता को संभाला है, सराहा है, और एक कोएग्जिस्टेंस जो हमारी चलती आई है। और अब जो जिस तरह से दुनिया बदल रही है, उसमें हमें इस बात का ख्याल रखना है कि इस कोएग्जिस्टेंस को हम बनाए रखें।
वहीं यूकॉस्ट के महानिदेशक डॉक्टर दुर्गेश पंत ने कहा कि इंसानों के कल्याण के लिए समृद्ध जैव विविधता बेहद जरूरी है, इसका संरक्षण हम सबकी जिम्मेदारी है।
ये जो बायोडायवर्सिटी है इसको बनाए रखें, क्योंकि हमारा अस्तित्व तभी है जब बायोडायवर्सिटी है। कुल मिला के, क्योंकि पृथ्वी हमारा घर है और अगर घर ही नहीं रहेगा, हम अपने ही घर को अगर वो उसको ठीक नहीं रखेंगे तो जीवन आगे कैसे चलेगा। तो जीवन को चलने के लिए ये बहुत महत्वपूर्ण है।
जैव विविधता दिवस का उद्देश्य इसके प्रति लोगों की समझ बढ़ाना और इसके संरक्षण के लिए जागरूक करना है।